पंकार हाथ जब किसी शेय को छूड़ जाएं तो मामूली चीज भी गयर मामूली हो जाती है कारीगर के हाथ काले हो जाते हैं मगर बैद पर उसके फन का जादू सर चड़ कर बोलता है पहले आग से बैंड करते हैं स्केलिंग में बैंड करके फिर उसके पैटन बनागे तो चेर के या बैड़े के या डैनिंग के जो भी हमने बनाना होता है पैटन बनागे उसको फिटिंग करते हैं उस टेक्चर बन जाता है बनाते हैं जी फ्रूट बासकर्स, फ्लावर बासकर्स, फ्लावर पॉट वाल, फ्लावर पॉट आग की भटी और फनकार हाथों से गुजर कर बैद वो नहीं रहता जो वो कभी था अजरा इन अश्या की खुब्सूरती देखिए और इन्हें तराशने वाले कारीगरों को भी जो आप से कुछ कहना चाहते हैं यह उनर्मन दफ्रार सर्माई की अदम दस्तियाबी के बाएश अपने कारोबार को बड़े पेमाने पर पहलाने से कासिर है हकूमत ने इनकी माली मदद तो कर दी है लेकिन वो भी ऐसे है जैसे उंट के मुँ में जीरा ताहम इनका मतालबा है के हकूमत इनके बनाए गए फन के नमूनों को बेरूने ममालिक मतारिफ करवा के इनसे जर्रे मुबादा भी कमाई केमरमन यावर भठी के हमरा अफीफा नसुल्ला लाहूर